चांडिल वन क्षेत्र अधीन आंडा गांव में एक 6 फीट का हाथी सूखे कुएं में गिर गया। रात भर हाथी अपने साथी को न पाकर अंधेरे कुएं में तड़पता और चिहाड़ने लगा, जिससे आसपास के दर्जनों गांव के ग्रामीण भयभीत हो गए। घटना अड्डा गांव के रोहिन सिंह मुंडा के घर के सिंचाई कुएं के पास घटी। हाथी झुंड से बिछड़कर भागने के दौरान कुएं में गिरा। घटना में हाथी गंभीर रूप से घायल भी हो गया है। एक तरफ ठंड और दूसरी ओर घायल हाथी के चिघाड़ने से ग्रामीण दहशत में आ गए। ग्रामीण लखीकांत ने बताया कि बुधवार की रात करीब 10 बजे जंगली हाथियों का झुंड गांव में घुसा, जिसके बाद ग्रामीणों के खलिहानों में रखे धान एवं पुआल को निवाला बनाया।
हाथी घुसा। उसके बाद 10 बजे ट्रैक्टर को बुलाए फोन करके, ट्रैक्टर आया, उस टाइम हाथी निकल गया। उसके बाद देख रहे हैं हाथी गिरा है क्या नहीं गिरा है कुआं में, तो देख रहे हैं जो हाथी गिर चुका है। उस टाइम देख के 10 बजे फॉरेस्टर को हम फ़ोन किए। फॉरेस्टर बोल रहा क्या हाथी गिरा है रे? जी सर, हम बोले गिरे है। तो बोल रहा क्या सच बोल रहे हैं? हाँ सर सच बोल रहे हैं। उस टाइम बोल रहा हाँ तो ठीक है हम लोग निकल रहे हैं। तो फॉरेस्टर साहब आया 2 बजे, 2 बजे पहुँचा। उसके बाद देख रहा ना जो हाथी पूरा इधर उधर भटक रहा, सभी हाथी था। उस टाइम जो खेदने वाला आदमी था वो खेदने के लिए आया था, उन लोग भगाया। उसके बाद देख रहा हाथी है यहाँ, एक साथ 16 को हाथी था।
अभी वो हाथी किस तरफ गया है जानकारी है?
वो हाथी अभी जंगल तरफ है, जंगल तरफ यही है घर मेरा।
जंगल तरफ है। आपका घर कहाँ है? यहीं है।
उस दौरान पटाखा जलाए जाने पर हाथियों का झुंड इधर उधर भागने लगा। इसी दौरान झुंड से बिछड़कर एक सूखे कुएं में एक हाथी जा गिरा, जिसकी सूचना वन विभाग को दी गई। घटनास्थल पर मौजूद चांडिल वन क्षेत्र के पदाधिकारी मैनेजर मिर्धा ने बताया कि घटना की सूचना मिलते ही हमारी टीम घटनास्थल पर पहुंची। जेसीबी मशीन के माध्यम से हाथी को निकालने की कोशिश की जा रही है। इस घटना में हाथी को अंदरूनी चोट लगी है। हाथी के उपचार के लिए चिकित्सकीय टीम को भी तैयार किया गया है।
तो माने ऐसे 9-10 बजे करीब करीब। उसके बाद हम लोग तुरंत अपना एक्शन में आ गए कि माने जैसे JCB हुआ और सब व्यवस्था करके हम लोग यहाँ आ गए टीम।
कितने बजे से रेस्क्यू जारी है?
करीब 3 बजे से।
जो हाथी है कुआं में घुसे हुए हैं, क्या अपडेट है? जिंदा है कि जिंदा है ना?
अभी तक तो जितना है वो
इसका उठाने के पश्चात चिकित्सीय व्यवस्था कुछ होगा ना?
उसका हाँ होगा, टीम उसका ठीक कर रहे हैं साहब।
News Wing के लिए गंगाधर पांडे की रिपोर्ट।